हेलो फ्रेंड्स वेलकम टोन माय चैनल मेरा नहाम है दुरू और आप देख रहे हैं दला नर्स कब्टेटी आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं फिफ्थ सेमिस्टर के हिस्ट्री सब्जेक्ट का यूनिट फॉर का पार्ट टू पार्ट वन अल्रेडी हमारे चैनल प पार्ट में पर चुके हैं पार्ट वन में तो आप पहले उसे देखिए उससे आपको बेसिक नॉलिज पता चल जाएगी तो आज की वीडियो में हम साफ साफ देखें कि जर्मनी में नाजीवाद का किस प्रकार विकास हुआ उसके क्या कारण थे तो चलिए वीडियो को यह नल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो पूरा देखें काफी ज्यादा इंपॉर्टन वीडियो है और यह वाला पार्ट आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टन है यूनिट फोर में से तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले आता जू ठीक तथा एडौल्फ हिटलर को नाजिवादी का संस्थापक भी कहा जाता है मतलब कि नाजिवादी जो ववस्था थी वो एडौल्फ हिटलर के द्वारा जर्मनी में शुरू की गई थी ते एक वालगार से फासी वादी विवस्था जो इटली में थी वह यहां पर शुरू की जानी थी परन्तु हिटलर जब सत्ता में आया तो उसने नाजीवादी व्यूस्था को पूरी तरह से सत्ता में लाने के लिए काम किया तो एक एडॉल्फ हिटलर को क्या माना जाता है नाजीवादी का सस्थापत माना जाता है नाजिवादी सरकार एवं आम जनता के मध्धे एक नए रिस्ते के पक्ष में था जिसकी शुरुवात जर्मनी में होई थी कट्टर जर्मन राष्टेवाद देश प्रेमी विदेशी विरोधी आर्रे एवं जर्मन हित नाजिवाद की विचारधारा के मूल आंग थे मतलब कि जो नाजिवादी विवस्था थी उसमें क्या-क्या थे जो कट्टर जर्मन लोग थे राष्टेवाद देश प्रेमी विदेशी विरोधी आर्रे और जर्मन के जो हित के जो लोग थे ये लोग क्या थे इसकी एक प्रकार से अंग के रूप में काम करते थे अर्थात नाजिवादी फासिवाद का एक उग्र रूप है जिसका उद्देश राष्टेवाद को सरवोच परदाम करना है अब समझे कि फासिवादी वे व्यवस्था थी वो उग्र नहीं थी उसमें लोगों को उस पे लोगों पर हिंसा तो की जाती थी परंतु उन्हें चा आफ तोरपन मिर्त्यों के घाट उतार दिया गया था ये उग्र इसलिए यहां पर लिखा गया है कि नाजिवादी उग्र फासिवाद का एक उग्र रूप है जिसका उद्देश राष्टेवाद को सरवोच परदान करना है फिर आती है जर्मनी में हिटलर नाजिवाद का जिसका उद्देश अड्र फिटलर ने ने की थी वीशमाइन के शुरुआती दौर में जर्मनी को एक सामराजे माना जाता था तो वीशमीन सदी के सुरुआती अस समय आप कहा सकता है कि जर्मनी को काफ़े जाता पाउऌरफूल कंट्री के रूप में देखा जाता था इस जर्मनी ने ऑस्ट्रेलियाई सामराज्य से संदी करके पहरा विश्व युद्ध लड़ा जो कि 14-18 के बीच में चला तो जर्मनी ने क्या करा फर्स्ट वर्ल्ड वर्ल लड़ा हिटलर चाहता था कि जर्मनी दुबारा से एक महान और शक्तिसाली सामराज्य बनकर देश के सामने उपस्तित हो इसलिए उसने नाजीवादी विचारधारा को अपनाया और जर्मनी को आगे बढ़ाने के लिए कारे किया तो हिटलर का मेन मोटिव था कि जो भी बेजती या फ जर्मनी में हिटलर ने कई सामाजिक कारेकराम चलाए थे सामाजिक कारेकराम मतलब शोशल जो प्रोग्राम चलाए जाते हैं जिससे की जनता है उसके उसकी हेल्प हो सके तो सामाजिक कारेकराम चलाए जिनके कारण नाजीवादी की विरिद्धी ती उसमें विरिद्धी सम्वान दिलाना चाहता था हिटलर चाहता that peace जो नागरिक है जर्मनी से अधिकार प्राप्त हो उसी लिए उसने के लिए काम किया धेरे धी इस प्रकार इस प्रकरिया को जर्मनी के सभी नागरी को ने समर्तन दिया, मतलब जो नाजिवादी विवस्था थी उसको जर्मनी के सभी लोगों ने समर्तन देना चालू किया जिसके फल्सुरूप जर्मनी में नाजिवाद का उद्य तेजी से होने लगा सर 1933 में एडॉल्फ हिटलर के सत्ता में आने के बच्चा जर्मनी में तानाशाही की शुरुवात हुई जिसे नाजिवादी के रूप में भी जाना दाता था सही है तो भी होगा तो इस परकार की तानशाही वेवस्ता होती है फिर जर्म उध्य के क्या कराण थे तो जो नाजीवादी जो वेवस्ता थी यह वन ओ दी मुस्ट इंपोर्टेंट कोशन है ठीक आप से कारण पूछे जा सकते हैं सिंपली की जर्मनी में नाजीवाद के उध इस संधी के द्वारा जिस तरह चर्मनी के भूगलिक छेत्र उससे अलग कर लिए गए और उसके सेना पंगू कर दिया गया उसके आर्थिक संसाधन चीने और विलक कर दिये गए उससे भी बढ़कर संधी की धारा 231 के अनुसार इस उसे युद्ध अपरादी ठेराया गया तो आप सुनिए कि क्या हुआ कि First World War के बाद जब Warsaw की संधी की गई तो उस संधी के according जो जर्मनी का काफी हिस्सा है वो चीन लिया गया तो उसकी जो सेना थी उसको पंगू कर दिया गया मतलब ना सेना किसी काम की नहीं रही है वो पूरी तरह से ठीक है साथ में जर्मनी के संसाधन थे उन्हें भी छीन लिया गया था First World War के बाद और सबसे बीएं कारण था कि 1931 धारा के अंतरगत जो युद्ध का पराधी ठहराय गया मतलब जो First World War हुई उस युद्ध का पराधी जर्मनी को ठहराया गया यह सब स्वाभी मानी जर्मन जाती के लिए अत्यन्त न कारण बता देना किसी किसी व्यक्ति को यह कre도 आप ऐसे इड़्다 के कारण हो आपके वज़े से ऐइं पिर अपमान के बात टीजर्मनी जर्मनी के जुधि यूवा थे भावना व्यक्ति की की जर्मनी के समस्त शंकटों एवं दुखो का एक मातर कारण बोर्सा की संदी है जर्मनी ने इसे अत्यंद दवाव में स्वेकार किया था तो अब देखियो तो जर्मनी के यूवा लोग थे वो यह समझते थे कि जो बोर्सा की संदी है वही जर्मनी के अपमान का कारण है जर्मनी के यूवा समझते थे कि जर्मनी का पुनरुद्धार, जो जर्मनी का पुनरुद्धार है, वो हिटलर और उसकी नासी पार्टी ही कर सकती है, मतलब हिटलर ही एक ऐसा व्यक्ति है, जो कि जर्मनी का अपमान हुआ है, उसको क्या कहा सकते हैं, कि जो अपमान हुआ है, उस अपमान का बदला ले सकता है हिटलर और उसके साथियों ने इसका लाग उठाया वर्षा की संदी का विरोध किया करना हिटलर के भाषण का प्रमुक तत्व होता था मतलब जब भी हिटलर भाषण देने जाता था तो वो वर्षा की संदी का पूरी तरह से विरोध करता हुआ दिखाई दिया आवेश में गरज कर जब मैं कहता कि हमें वर्षा की संदी का नाश करना है तो जनसमू आमदोलित हो उड़ता जब भी हिटलर ये कहता कि हमें वर्षा की जो संदी है उसका नाश करना है तो जो लोग उसको सुनने आते थे वो साहित होते थे पूर्वीन उत्साहित हो जाते थे आंदॉलिकृत हो जाते थे मतलब आंदॉलन करने के तोर पर वी तैयार हो जाते थे उसे राष्टे संग की सदस्या मिल चुकी थी, उसकी भूमी से विदेशी सेना हट चुकी थी, बतलब जर्मनी की भूमी पर विदेशी सेना खड़ी थी, यह फर्श्ट वर्ड वार के बाद उसको वहां से हटा दिया गया, राष्टे संग की उससे क्या मिली, सदस्या मिल पतायित भी लगभग समाप्त हो गया था, किन्तु जर्मन लोग, जर्मन के जो लोग थे वो वर्षा की संदी को अपना मानते थे और मन मस्तिश्क से दूर नहीं कर पाए, वे इसका पतला लेना चाहते थे, इसलिए हिटलर को एक महानायक, हिटलर के रूप में जर्मनी को क्य युद्ध के दौरान, छटी की पूर्ती के लिए जर्मनी पर आप 6 अरब 68 करोड पॉंड थोप दिया गयते हैं, अब देखिए, कि फरस्ट वर्ड बॉर्ड बॉर्ड में जितने भी छटी हुई, तो उसका सारा का सारा बेडा किस पर डाला गया, जर्मनी पर डाला गया, तो उसको कितने का, उसको एक प्रकार से उसके कितना लगा दिया गया, टेक्स, या फिर आपके सकते पैसा, कि 6 अरब 68 करोड पॉंड उसके थोप दी गयी, जर्मनी के उद्योग व्यापार खाद्यान की छती होने, पर भी फ्रांस की सेना उने इन पर कपचा कर लिया, अब 22 में, 22 इसमें तक उसने 266 करोड पॉंड मित्र देशों को दे दिये, इसके बाद जर्मनी की आर्थिक दशा, मुद्रा, प्रसार, मंदी, रिने के कारण बहुत गिर गई थी, तो क्या हुआ, जर्मनी की स्तित्य जो थी, वो काफी जादा खराब हो गई थी, सिंपल सी बात काफी जादा पैसा, पैसा वो दूसरे देश को दे रहे थे, तो उसके स्वन मार्क का जहां मूल इंगलेंड में एक पॉंड के बराबर था, वहीं युद्ध काल में उसका इतना अमूलन हुआ की 90 करोड मार्क रह गए थे, जर्मनी की बैमार गड़ तंतरता की सरकार ने छ परंदुमित्र देशों ने डावे इस योजना के अत्रिक्त कुछ नहीं किया, तो आप समझे, इतना बड़ा पॉंट है, इसको समझे की फर्स वर्ल वार के बार जितनी भी जो आप क्या सकते की जर्मनी को युद्ध का कारण माना गया था लोगों के द्वारा, उस सभी व हुआ कि उससे समझाता कर लिया गया कि आपको स्वन मार्क देने होंगे, तो सन 1922 तक उसने 266 करोड जो पॉंड थे, वो मित्र राष्ट को दे दिये थे, अब इतना पैसा दे दिया तो जर्मनी के पास खुदी समस्याओं का समस्याओं के सामने सामने खड़े होने लग अगयी खाने की जो चीज़ें वो खतम हो गयी हूए, तो इसके कारण फ्रांस ने उसकी कई सारे हिस्शों पर भी कबजा लिया था, तो इस प्रकार की स्थिती महां के सामने लोगों के सामने आ गई थी तो इसी कारण महां पर किया नाजिवाधी वαιवस्था का भी जर्मनी जर्मनी जाती किस रिष्टता का अभियान हिटलर ने अपने कारागार वाले समय में एक पुस्तक लिगी थी जिसका नाम मेरा संगर्ष या फिर माइश्ट्रगल था इस पुस्तक में जर्मन जाती को आर्यों की नसल पता कर जर्मन जाती किस रिष्टता को स्थापित किया गया था तो इस बुख के अंदर ये बताया गया कि जर्मन के जो लोग है उनकी जाती क्या है आर्ये और वो सर्वोच्च है इस प्रकार की बाते उस किताब में की गई जर्मन जाती शुद्ध आरे है तथा समस्त विश्व परशाशन करने के लिए ही जन्मी है तो उस बुक में ये भी बताया गया कि जर्मन की जाती है वो समस्त शुद्ध आरे जाती है और उसका जन्म इसलिए हुआ है ताकि वो पूरे विश्व पर कबजा कर सके और उस पर शाशन कर सके इस प्रकार की बाते उस बुक में लिखी गए थी इस प्रकार की विचारधारा का हिटलर ने बड़े ही जोर शोर से प्रचार किया है हिटलर का कतन था कि लोग को जर्मन कह जाता कहा जा सकता है उन्हीं लोगों को जर्मन कहा जा सकता है जिनकी धमनियों में आर्यरत का संचार हो मतलब कि उन्हीं लोगों को जर्मनी का जर्मन कहा जाएगा जिन लोगों के अंदर आर्य का खून हो आर्य का खून हो जर्मनी में रहने वाले अन्य वैक्ति देश के स्विकार नहीं किया जा सकता जर्मन जाती को कोई भी संधी अपमानित नहीं कर सकती विश्म में जर्मन जाती ही स्रिष्ट जाती है। इस भावना के कारण हिटलर ने नाजी दल के ध्वज पर प्राचीन आरे का परतीक अंकित किया था अब देखिए अब समझे कि जो जर्मन की जाती है वो सर्विष्ट मानी जाती थी जर्मनी में क्योंकि हिटलर ने इसका बहुत ज्यादा प्रचार और प्रसार किया था हिटलर चाहता था कि पूरे विश्व पर किसका जर्मनी का ही कपचा हो उसी का शाषन हो तो इसके लिए उसने क्या करा क या स्वास्तिक का चिन देखने को मिलती नजिवादी व्यूस्ता के अंधर थी आपके सत्वारश को लगा दिया गया तो यह अभियान के ताकि नाजिवादी विऊस्ता को आर्थिक मंदी, 1930 के आर्थिक संकट का जर्मनी पर घातक प्रवाव पड़ा, इसके फलसौरूप देस के आर्थिक आवस्ता स्वाचनिये थी इस आर्थिक संकट ने जर्मनी के मध्यम वर्ग, मध्यम वर्ग तथा निमन वर्ग के लोगों को बरबात कर दिया, तो अब आर्थिक मंदी हुई थी 1930 में इस मंदी में क्या करा जो मिडल क्लास है और जो लोवर क्लास है इन लोगों को पूरी तरह से तैशनेस्ट कर दिया था ठीक है बरबात कर दिया किर्शिक की दशा भी सोच निया थी मलग किर्शिक वर्ग जो थे उनकी जो दशा थी वो भी काफी जादा खराबती लैकसम के अनुस्वार 1931 में कर्शिक की लगभग 3 अरब डॉलर रिण था टिक है कर्शिक को 1931 में जो कर्शिक वर्ग था उन पर लगभग 3 अरब डॉलर का रिड्द था नाजी दल ने कृष्रिकों को रिण से मुक्त दिलाने का आशवशन दिया जिससे किषिक वर्ग भी नाजी दल की और अक्रशित बहतो दर नाजी का दल कितां कि व्थब था किस्सान के आपकी सर्फर फो हम चुकता करेंगे तुश लौन पूरी प्रफिक संकट ने 60 लाग वैक्तियों को बिरोजगार कर दिया, उनके दिवालियपन और निर्धारित निर्धंता को बढ़ा दिया, हिटलर ने बिरोजगारी लोगों को रोजगार देने का आश्वशन दिया, जिससे बिरोजगार लोग नाजिवादी का समर्तन हो गए, तो जिससे कि ये जो लोग हैं, जर्मन के जो लोग हैं, वो नाजिवादी व्यवस्ता का समर्तन हो लगे, हिटलर का वैक्तित, अब हिटलर के वैक्तित क्या दात पर है, मैं आपको पिछले पार्ट में भी बता सुका हूँ, कि मुसलीनी और हिटलर का वैक्तित भी इस प्रकार का था चमतकारी या करिश्माई व्यक्तित्व था कि लोग उनके बाते सुनकर उनके समर्थक हो ही जाते थे इस प्रकार का उनका व्यक्तित्व था तो इस प्रकार को देखें कि नाजी दल के उतकर्ष का एक प्रमुक कारण हिटलर का कुशल नेत्रित्व था उसने जन नायक ह उने किसा वी गूलत थे यहूदियों, हिटलर की यहूदी विरूदी नहीं थे, जर्मनी में यहूदियों का काफी प्रभाह होता, तो मैंने आपको पहले पाट में बताए कि जर्मनी में जो लोग थे, उनका काफी जादा प्रभाह होता, ठीक है, यहूदी जो लोग थे, उनका काफी जादा प्रभा करते थे अंतहर जर्मन लोगों ने यहूदियों के प्रती आक्रोश था तो जर्मन के जो लोग थे वो चाहते थे कि यहूदियों को पूरी तरह से यहां से हटा दिया जाए विकॉज यह लोग उनका शुश्रु करते हैं जर्मनी के माध्यम से वर्ग तथा बेकार लोग कट्टर यहूदी विरोधी थे क्योंकि उनका उनकी धार ना बन गई थे कि प्रतम विश्व यूद्ध में जर्मनी की पराजे के लिए यहूदी की लोग उतर दाई हैं जर्मन के लोग थे फर्स्ट वल वार के बाद यह मानते थे कि यहूदियों के कारण ही हम लोग यूद्ध हारे हैं तो इसलिए वो उनके बड़े विरोधी हो गए थे हिटलर एक चतुर राजनितिक्य था उसने जर्मनी लोगों की यहूदी विरोधी भावनाउं का लाव इसलिए उसने यहूदी विरोधी आमदोलन को शुरू किया यहूदियों को घटाना आरंब कर दिया तो जिससे क्या हुआ जनता और जाता हिटलर के समर्थक बन गई तो यह थे आपका पूरा का पूरन नाजीवादी विस्ता के बारे में ठीक हमने मैं आपके बताया कि ना है तुए थे आपके आखके पॉन्ट आपको वीटियो कैसी लगे की आप हमें जड़ूलत रुद आपके चैनल को सब्सक्राइब करें जेतना हो सकते बीडियो को शेयर करें काफी जादा इन पॉर्केंड वीडियो है इसके जो कारण है आप प्लीस इन कारणों को बहुत ही जाए अच्छे से याद करिए विकाज एगर एक्जैम्स में आपसे नाजीवादी व्यवस्ता के कारण पूछे जा सकते हैं तो आप पॉइंट बना-बना के काफी अच्छे से इनको लेख सकते हैं बाकी आपको नोट स हमारे वेबसाइट पर भी मिल जाएंगे साथ में आप हमारे टेलेक्राम ग्रूप जाइन कर सकते हैं आपको आपडेट समा पर भी देतीजे जाएंगे तो मिलते हैं लिए वीडियो में थैंक्स पर विजिटिंग और मैं चैनल गाइस